प्यारे बच्चों, नमस्कार। हिंदी की कक्षा में आपका स्वागत है। आज हम हिंदी की कक्षा में बड़ा ऊ मात्रा के शब्दों को पढ़ने का अभ्यास करेंगे। कल हमने बेटा हिंदी की कक्षा में बड़ा ऊ मात्रा के बारे में सीखा था। हमने इस मात्रा को देखकर पहचाना, इस मात्रा की आवाज़ और इस मात्रा के चिन्ह के बारे में सीखा था। फिर हमने सभी अक्षरों, सभी वर्णों के साथ छोट बड़ा ऊ मात्रा को लगाकर उसको पढ़ने का अभ्यास किया। आज हम अपनी किताब भाषा माधुरी में से बड़ा ऊ मात्रा के शब्दों को पढ़ने का अभ्यास करेंगे। तो इसके लिए आप खोलेंगे पेज नंबर सोलह। हाँ जी बेटा, ये है पेज नंबर सोलह। इस पर आपको दिए गए हैं बड़ा ऊ मात्रा वाले शब्द। ये है बड़ा ऊ और ये है बड़ा ऊ की मात्रा। कल हमने इसकी आवाज़ के बारे में सीखा था कि बड़ा ऊ मात्रा की आवाज़ होती है ऊ, और जिस भी अक्षर के साथ ये मात्रा लग जाती है उसके साथ इसकी आवाज़ भी जुड़ जाती है। ओके, अब इस पेज पर देखिए बेटा, पहले आपको कुछ चित्र दिए गए हैं। हम इन चित्रों को पहचानेंगे और फिर उसके बाद हम शब्दों को पढ़ने का अभ्यास करेंगे। सबसे पहले चित्र देखिए बेटा, ये क्या है? इसको कहते हैं तराजू। देखिए जब हमने शब्द बोला तराजू तो ज के साथ कौन सी मात्रा की आवाज़ आ रही है? बड़ा ऊ की। तो शब्द देखिए, त रा जू, तराजू। अगला शब्द देखिए, क्या है ये? चित्र को देखिए पहले, क्या है बेटा? ये एक फल है। ये कौन सा फल है? ये है खरबूजा। शब्द देखिए अब, खरबूजा, खरबूजा। अगला चित्र, इसको पहचानिए, क्या है ये? ये है मूली। शब्द पढ़िए, मूली, मूली। अगला चित्र, ये भी एक फल है। कौन सा फल है? अमरूद। शब्द को पढ़िए, अम रू द, अमरूद। अगला चित्र, ये क्या है? इसे कहते हैं त्रिशूल। शब्द को जब हमने बोला तो बड़ा की आवाज आई ना। अब शब्द को पढ़िए, त्रिशूल, त्रिशूल। अगला चित्र, कबूतर। ये एक पक्षी है। तो बोलकर देखिए, नाम इसका कबूतर। कौन सी आवाज आई? बड़ा ऊ की। शब्द को पढ़िए, कबूतर, कबूतर। आगे देखिए, क्या है बेटा ये? इसे कहते हैं झूला। आप भी झूलते हो ना झूला? हमारे स्कूल में भी कितने सारे झूले हैं, आप सभी ने उस पर झूले लिए हैं। तो क्या किसका चित्र है बेटा ये? झूला। पढ़िए शब्द को, झूला, झूला।
अगला चित्र, यहाँ पर ये आपको एक बोतल दी गई है। किस चीज़ की बोतल है? इस बोतल के अंदर क्या है? इसमें है दूध। शब्द को पढ़िए, दूध, दूध। सभी बच्चों को हर रोज दूध पीना चाहिए, ओके? क्योंकि दूध से हम ताकतवर बनते हैं, ओके? नेक्स्ट, अगला चित्र बेटा क्या है ये? फूल। शब्द को पढ़िए, फूल, फूल। अगला चित्र, सूरज, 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 सूरज। ये थे बेटा चित्रों को पहचान कर हमने उनको उनके नाम के बारे में बताया कि इन चित्रों के क्या नाम हैं। जब हमने इन चित्रों के नाम लिए तो हमें पता चला कि इनके नाम में मात्रा जो आ रही है वो कौन सी मात्रा है? बड़ा ऊ की मात्रा। ओके, अब यहाँ पर आपको बड़ा ऊ मात्रा के कुछ और शब्द दिए गए हैं। अब हम इनको पढ़ने का अभ्यास करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। भालू, भालू। का लू, कालू। क चा लू, कचालू। भालू, कालू, कचालू। जू न, जून। खून, खून। जून, खून। भूल, भूल। झूल, झूल। धूल, धूल। भूल, झूल, धूल। सूखा, सूखा। भूखा, भूखा। सूखा, भूखा। आड़ू, आड़ू। झाड़ू, झाड़ू। आड़ू, झाड़ू। राजू, राजू। काजू, काजू। राजू, काजू। तो ये थे बेटा बड़ा ऊ मात्रा के शब्द। आपने इन शब्दों को ध्यान से पढ़ना है और जहाँ पर बड़ा ऊ की मात्रा आएगी आपने उसकी ठीक आवाज़ निकालनी है। क्या आवाज़ निकालनी है? ऊ। ओके, तो आज आप बेटा ये सारे शब्दों को पढ़ने का अभ्यास करेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।